वल्कम टू इस्टों डिक्टेशन अगर आप चाहिए पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन जरूर दवाएं डिक्टेशन पांच सेकेंड बात सुरू होगा रिडी स्टार्ट यदि घटना में कोई संपत्ती नस्ट हुई है तो उसका विवरण दिया जाएगा थाने पर अंकित प्रथम सूचना रिपोर्ट में उस सूचना के अंश को भी अंकित किया जाता है जिस व्यक्ति द्वारा थाने पर प्रथम सूचना रिपोर्ट अंकित किया गया है उसका भी विवरण अंकित होता है किसी मामले में निरड़ करते समय प्रथम सूचना रिपोर्ट का व्यापक महत्व होता है तथा जो घटना के विशय में जानकारी देता है निरड़ करते समय प्रथम सूचना रिपोर्ट के संबंध में निम्न विंदुओं पर ध्यान देना चाहिए। क्या प्रथम सूचना रिपोर्ट विलंब से अंकित कराई गई है यदि हाँ तो उसका क्या कारण है। दूसरी प्रथम सूचना रिपोर्ट के प्रस्तुत होने की इस्थित में जब प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज कराने वाले व्यक्ति को न्यायालय में साक्ष के दौरान प्रस्तुत नहीं किया गया है। परिवाद क्या है दांडिक वादों के कारेवाही में जब किसी अपराद से व्यथित व्यक्ती या कोई अन्य व्यक्ती जो अपराद से व्यथित न भी हो उस मामले में कारेवाही माननी न्यायालय से सीधे चाहता है तो वह न्यायाले के समक्ष अपना परिवाद पत्र प्रस्तुत करता है, परिवाद में निम्न तथ्य समाहित करना होता है, परिवाद किस न्यायाले के समक्ष प्रस्तुत किया जाना है, उसका नाम अंकित किया जाएगा, परिवाद किस व्यक्ति द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है उसका नाम पिता का नाम उम्र पता अंकित किया जाता है जिस व्यक्ति के विरुद्ध परिवाद प्रस्तुत किया जा रहा है उसका नाम यदि मालूम है तो उसका नाम पता उम्र आदिका वर्डन किया जाता है परिवाद में घटना का संचिप्त एवंग स्पष्ट विवरन लिखा जाता है जिससे उस घटना के होने की बात कही जा रही है उसका पूर्ण वर्डन होना चाहिए जैसे घटना कहां पर हुई थी घटना कब हुई थी घटना किसके द्वारा कारित हुई थी घटना के समय वादी क्या कर रहा था घटना के वक्त और कौन लोग उपस्तित थे तथा घटना के पीछे क्या आसे था इन तथ्यों को क्रमांक के अनुसार वर्णित करना चाहिए परिवाद पत्र में यदि घटना कारित करने वाले अभियुक्त के विसे में पूरी जानकारी हो तो उसका नाम पिता का नाम आदिका वर्ण करना चाहिए परिवाद पत्र में इस तत्य का वर्ण किया जाना आवश्यक है कि घटना जिसका आरोप या कथन परिवाद पत्र में शामिल है उसे परिवादी आवेदक द्वारा किन किन मौखिक साक्षियों के द्वारा स्थापित साबित किया जाएगा परिवाद पत्र में के अंत में जिस अनुतोश की याचना न्यायाले से की जाती है उसका वर्डन किया जाता है आरोप क्या है आपराधिक मामलों में आरोप व आरोप का विर्चन एक महत्पूर्ण घटक होता है क्योंकि आरोप से ही निर्ड का आधार तैयार होता है आरोप के माध्यम से अभियुक्त को यह पता चलता है कि उसके उपर किस अपराध के करने की बात कही गई है तथा वादी व साक्षियों का साक्ष भी आरोप के विशे में ही होता है न्यायाधीस के लिए निरड़े करते समय आरोप एक महत्पूर्ण घटक होता है जिस पर उसका निरड़े आधारित होता है अगर डिटेशन अचलागा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसे डिटेशन डिली पाने के लिए चलन को सब्स्राइब जरूर करें